हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू जीके क्लासेज पोराल कम्टिटिव एक्जाम यूटूब चैनल आर्पीसी सेकिंड ग्रेड दोजार अठारा के सभी पेपर कम्पलीट हो चुके है और मैंने सभी पेपर के आंस्वर की और एक्सपेक्टेड का टोप का वीडियो मेरे यूटूब चैनल पे डाल दिया है जिसकी को भी एक्सपेक्टेड का टोप या आंस्वर की देखनी है तो वो मेरे यूटूब चैनल पे विजिट करके देख सकता है तो मैं आज आपके लिए जो आर्पीसी चेकिंड ग्रेड के जो न्यूज है एक बड़ी न्यूज लेके आया हूँ आर्पीसी जो पस्ट इंडिया रास्तान है उसने आज आर्पीसी के में जो भी पेपर आउट हो रहे है उनके बारे में आदे गंटे का एक डिबेट करवाया था और उसमें काफी कुछ उबर कर सामने आ रहा है जैसा कि आप सबको पता है कि आर्पीसी सेकिंड ग्रेट के सामजी ग्यान के भी पेपरों की काफी कंडिडेट ने सिकायत की थी कि उनका जो पेपर था वो ओपन मिला था और उसी परकार हिंदी के बाड़ मेर में पेपर आउट होने की खबरे आल्रेडी आई थी उस टाइम पे अभी तक आर्पीसी ने किसी भी पेपर का आउट नहीं माना है लेकिन बहुत जगह यह चर्चा चलते हैं कि पेपर आउट थे और आर्पीसी को उनकी जांच करवानी चाहिए तो दोस्तो मैं यह मानता हूँ कि RPSC को कंफरम पेपरो इसकी जाच करवानी चाहिए पेपर आउट थे या नहीं थे क्योंकि अगर पेपर आउट थे और RPSC एक्जाम दुबारा से नहीं करवाती है करवाती है तो उन सभी कंडिडेट के साथ जिनोंने मेनत की थी उन सभी कंडिडेट के साथ अन्याई होगा इसलिए RPSC को अपनी अट दर मिता सोड कर एक बार सभी पेपरो की जाच करवानी चाहिए उसके अलावा जो RPSC को अलग अलग परकार की सिकायते भी मिली है तो कुछ गलती हमारी भी है जब RPSC नेट बंद रखती है या RPSC सकत कदम उठाती है तो हम उसकी आलोसना करते हैं मीडिया वाले भी हम उसकी आलोसना करते हैं लेकिन जैसे ही पेपर आउट होता है या और कुछ आता है तो सब लोग RPSC को कटगेरे में खड़ा करने की कोशिश करते हैं तो हमें भी थोड़ा RPSC के जो सकत रूल है उनका साथ देना चाहिए तता साथ में RPSC को भी चाहिए कि वो अपनी सभी परकार की परिक्साए निश्पक्स रूप से करवाए क्योंकि RPSC की परिक्साए एक तरीके से कोट में जाना एक मजाग बन चुका है RPSC कहर वेकेंशी 2011 के बाद में जितने भी वेकेंशी हुई है आलमोर सभी कोट में गई है पिरी के रेजल्ट के बाद में भी कोट में जाती है मैंस के रेजल्ट के बाद में भी कोट में जाती है और पता नहीं कितनी बार आंसर की चेंज होती है कितनी बार एक्सवे कितनी बार रिजल्ट चेंज होता है और यहां तक की जोइनिंग होने के बाद भी RPSC का रेजल्ट चेंज हो जाता है तो RPSC को सोचना चाहिए क्योंकि उसके साख पर continue सवाल उठ रहे है RPSC को टोटल जितने भी पेपर है उनको निश्पक्स करवाना चाहिए और जो भी है RPSC के जो पेवले पेपर आउट हुए है या नहीं है RPSC को जाच कनी चाहिए कि उनकी गलती कहां पे हो रही है दोस्तों जो पस्ति इंडिया रास्ता ने डिबेट करवाया बहुत अच्छा डिबेट था उसमें उसने जो मेन मेन जो खबर आई है जवाब तो देना पड़ेगा एक परिक्सा तक निश्पक्स कराने में आयोगलाचार है और यह बात पूरी तरह से सही है दोजा तेरा आरेश पिरी एक्जाम तो यहां तक की पूरी की पूरी एक्जाम दुबारा से RPSC को रिकंड़क्ट करवानी पड़ी थी क्योंकि उस टाइम पे अम्रतलाल और बहुत से लोगों का पेपर आउट होने के की खुलासा हुआ था और उसमें काफी लोगों की गिरबदारी हुई थी लेकिन उसके बाद में भी RPSC की जितनी भी वेकेंसी हुई है सबी पे कोई न कोई दाग लगता रहा है अभी देखो अस्वालों के गेरे में RPSC की साख यह बहुत अच्छा डिबेट था आपको जवाब तो देना पड़ेगा सच बात है RPSC को इन जो भी गटनाय हो रही है उनका जवाब तो देना पड़ेगा और कुछ कंडिडेट को भी चाहिए कि वो जो जब नेट बंद करती है RPSC या RPSC सकत कदम उठाती है तो होल ला करते है एक दिन अगर नेट बंद रहेगा तो कोई फरक नहीं पड़ने वाला क्योंकि जो बच्चे पूरे-पूरी साल मेनत करते हैं और पेपर आउट होने या किसी भी चकर में उनका सेलेक्शन नहीं हो पाता तो उनके दिल पे क्या गुजरती है इसलिए सब को सोचना चाहिए थोड़ा कंडिडेट को भी सोचना चाहिए थोड़ा आयो को भी सोचना चाहिए आयो का कोई एक खराब है या पूरा सिस्टम बिमार है जवाब तो देना पड़ेगा अब यह देखो बेरोजगार संग अब बैरती कांग्रेस नेता बीजबी नेता कुल मिला कि यह वेकेंसी रिजल्ट के पहले कोट में जाए तो सबसे बड़ी आया कि यह रिजल्ट से पहले ही कोट में चली जाए क्योंकि रिजल्ट के बाद में कोट में जाती है तो काफी कंडिडेट को के साथ वह होता है को बहुसे लोग तो ऐसे होते जो आल्रेडी जोब कर रहे होते है और वो अपनी जोब से रेजिगनेशन द पड़ी हो जाती है इसलिए RPSC को सोचना चाहिए और कंडिडेट को भी थोड़ा सोचना चाहिए नोकरी देने वाला आयोग टेंशन क्यों दे रहा है नकल परसासन मापिया परसासन और आयोग से बड़े हो गए जितने भी अभी जो सेकिंड ग्रेड में है सबी सेंट्रों प पेपर आल्रेडी खुले हुए मिल रहे है लेकिन समझ में नहीं आ रहा RPSC उस पे कोई भी फेचला क्यों नहीं ले पा रहा है ये खबर बाड़ मेर में परिक्षा का पेपर आउट होने की सूचना ये तो पुरानी खबर है थैंक्यू दोस्तों आपको वीडियो कैसा लग अगर आपको वीडियो पसंद आए तो फिलीज वीडियो को लाइक करना शेयर करना और सबस्क्राइब करना दोस्तों थैंक्यू